Hello everyone, welcome to my YouTube vlog. तो आज का व्लॉग काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है। ये मेरी यूनिवर्सिटी के अंदर Old Parliament House है, तो आज मैं आपको वो दिखाने जा रही हूँ। एक और है पार्लियामेंट हाउस जो बिल्कुल एंट्री पे है, लेकिन वहाँ जाने के लिए कुछ डॉक्यूमेंटेशन वगैरह रिक्वायर्ड थे जिसके बारे में मुझे नहीं पता था। तो फिर जब मैं यूनिवर्सिटी के अंदर आई तो मैंने सोचा आज आपको ये वाला दिखा देती हूँ, क्योंकि इसमें कोई रिक्वायरमेंट नहीं थी, आप इजीली जा सकते थे। एंड जैसे मैं अंदर गई तो वहाँ पर एक लेडी बैठी थी। मैंने उनसे पूछा यहाँ के बारे में कि क्या है एंड क्या इसका बैकग्राउंड रहा है सब कुछ। तो उन्होंने मुझे बताया कि इस पार्लियामेंट हाउस के अंदर क्वींसलैंड के 11 गवर्नर्स रहे हैं अपनी फैमिलीज़ के साथ। जब Queensland and New South Wales का पार्टीशन हो गया था तो क्वींसलैंड के गवर्नर्स ने इस एरिया को कंस्ट्रक्ट करवाया था जिसमें वो अपनी फैमिली के साथ रहते थे। यहाँ पे 11 गवर्नर्स ऑफ क्वींसलैंड अपनी अपनी फैमिलीज़ के साथ रहे हैं और यहीं पर ही उन्होंने जो भी ड्यूटीज़ उनकी होती थी, जो भी रूल्स, मीटिंग्स एंड जो भी सारी चीज़ें होती थी, वो इसी हाउस के अंदर वो करते थे। यहाँ पे भी दो तर, दो एरिया बने हुए हैं। एक एरिया उन्होंने अपने स्लेव्स, स्लेव्स नहीं बोलेंगे उनको, उनके जो नौकर होते हैं उनके लिए बनाया है, जो कि इतना अच्छे से कंस्ट्रक्ट नहीं है। आपको देखकर ही पता चल जाएगा कि हाँ ये वाला एरिया उनके नौकर के लिए है एंड ये वाला एरिया उनका खुद का रहने के लिए है। जो उनके सर्वेंट्स का एरिया है, आप अभी वीडियो के थोड़े एंड में देख सकोगे कि वो कितना अंडर डेवलप्ड है एंड देखकर ही पता चल जाएगा कि वहाँ पे वॉल्स वगैरह थोड़ी ऐसी सी हैं, वेल मेंटेन नहीं हैं एंड जो पाइप्स वगैरह हैं वो भी थोड़े ऐसे ही अनकवर्ड से हैं। तो ये पूरा का पूरा एरिया इतना लैविश लग रहा था, झूमर वगैरह एंड इतनी सुंदर पॉलिशिंग, ये सारी चीज़ें। यहाँ पर अब इन लोगों ने डाइनिंग एरिया का भी स्टार्ट कर दिया है। जैसे किसी की शादी है, कोई मीटिंग है या कोई गैदरिंग है, तो उस चीज़ को भी अब यहाँ पर करने लगे हैं। तो यहाँ पर वो जो लोग रेडी कर रहे हैं सारी चीज़ें, टेबल्स वगैरह, वो रात के डिनर के लिए तैयारी कर रहे थे। किसी फैमिली को यहाँ पे गैदरिंग करनी थी तो उनका मीटअप था, तो उसके लिए वो लोग तैयार कर रहे थे। तो ये सारा उनके बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन, पहले वो कैसे दिखता था ये पार्लियामेंट हाउस अंदर से, एंड जो ये रूम है ये रूम फॉर प्लानिंग था, मतलब यहाँ पे प्लान प्लानिंग्स वगैरह होती थी, प्लान्स बनते थे, सब लोग बैठ के इकट्ठे मीटिंग करते थे। अब ये पुराने गवर्नर्स वगैरह, उनकी फैमिलीज़, उनका ड्रेसिंग सेंस कैसा होता था, एंड ये हाउस के अंदर भी वो लोग फ़ोटोज़ जो खिंचवाते थे, वो सारी चीज़ें, उनका रहन सहन, उनके ड्रेसिंग सेंस, उन चीज़ों की पिक्चर्स थी, उनकी खुद की पिक्चर्स थी, उनकी फैमिली के साथ पिक्चर्स थी, उनके जो साथ में मीटिंग करने वाले लोग होते थे उनके साथ पिक्चर्स थी, ये सारी चीज़ें यहाँ पर थी। तो जो वहाँ पर लेडी थी जिनसे मैं पूछ रही थी, वो बता रही थी कि कुछ टाइम बाद यहाँ से ये पार्लियामेंट हाउस जब इलेवन गवर्नर्स रहे, उसके बाद डिसाइड हुआ कि अब कहीं और बनाते हैं, थोड़ा एकांत में हो एंड उसमें प्राइवेसी थोड़ी ज़्यादा हो, क्योंकि इस एरिया को यूनिवर्सिटी को दे दिया था तो ये उतना प्राइवेट नहीं रहा था, काफ़ी सोशली हो गया था, लोग का, लोगों का आना जाना काफ़ी हो गया था, तो वो एक सेफ़ जगह पे होना चाहिए, एक एक एकांत में होना चाहिए ताकि सेफ्टी पर्पसेस ज़्यादा हो सके। तो अब यहाँ के से कुछ किलोमीटर दूर वो है, वहाँ पर जाने के लिए भी प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन लगेंगे। ये इंस्ट्रूमेंट एरिया, यहाँ पर भी पिक्चर्स वगैरह लगाई थी जब वो इसको बजाते थे, I guess ये पियानो था, जब वो इसको बजाते थे तो कैसा था। ये जो सीढ़ियाँ हैं यहाँ पे ऊपर जाना अलाउड है, लेकिन इस टाइम पे ओपन नहीं हुआ था। हालांकि वो ऊपर वाला एरिया इसके अंडर नहीं आता, वो बाद में कंस्ट्रक्ट हुआ है, आर्ट गैलरी है वो, एंड वहाँ पे आर्ट वगैरह है किसी पेंटर का, सो वो इसके अंदर नहीं इंक्लूड होता, तो इसलिए भी मैंने सोचा कि कोई बात नहीं, अगर नहीं खुला तो क्या हुआ। ये है सर्वेंट्स एरिया। अब देखो यहाँ पे कैसे टूटी फूटी दीवारें हैं, ये सारी चीज़ें अंडर डेवलप्ड सा है थोड़ा। यहाँ पे अब कैफ़े खोल दिया उन लोगों ने। अब होता है ना एस्थेटिक वाइब्स वाला कैफ़े, तो उस तरीके से यहाँ पे अंदर जाके कैफ़े खोल दिया। वो भी पूरा सेट सेट नहीं हुआ था क्योंकि मैं थोड़ा जल्दी चली गई थी, तो वो बोल रहे थे कि अभी आप शूट नहीं कर सकते क्योंकि अभी हम अपना स्टार्ट कर रहे हैं, क्लीनिंग वगैरह ये सारी चीज़ें चल रही थी, तो मैं आपको बस आइडिया दे दिया। तो यही सारी चीज़ें थी, ये सारी चीज़ें मैंने देखी, कवर करी एंड फिर मैं बाहर आ गई। Thanks for watching video.